जब मिले थे हम पहली बात, तुम करीब आये थे मेरे, तुम्हें मैं अच्छी लगने लगी थी, और मैं भी तुम्हें पसंद करने लगी थी, तब तुम्हें मेरे साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था, और मुझे भी तुमसे किया हर वादा सच्छा लगता था। घंटो घंटो फोन पर बाते किया करते थे तो और मुझसे मिलने के बाद अक्सर लेट सोया करते थे तो हर बात पर तुम मेरे लिए केर दिखाते थे रूट जाओं मैं कभी तो तुम जट से मनाते थे 25 से 30 किलो मेटर तक रोज मुझसे मिलने आया करते थे और उसके बाद मुझे गुमाने भी ले जाया करते तो क्यों आज साथ होकर भी हम साथ नहीं और क्यों इस रिष्टे में अब पहले जैसे कोई बात नहीं क्यों हमारे वो पहले जैसे हालात नहीं और क्यों आज मेरे हाथों में तेरा हाथ में एक छट के नीचे रहकर भी तू वजनेबी बन गया है, पता नहीं तू अचानक इतना क्यों बदल गया है। ऐसा नहीं कि मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश नहीं कि, पर कभी तुमने ही ये रिष्टा बचाने की कोशिश नहीं कि एक अरसे से जिन्दगी को ऐसे ही अजस्ट कर रही थी और जो हो रहा था मेरे साथ उसे बेमन से accept कर रही थी और तू मेरी इसी बात का फाइदा उठा रहा था मैं दिल लगा रही थी तू दिमाग चला रहा था पर कब तक पर कब तक इन रिष्टों को घशीटा जाए जहां चलना भी हो मुश्किल पहां भला कैसे दोड़ा जाए पर अब सच बताओं तो बहुत ठक चुकी हूँ मैं और इस गिसी पीटी जिंदगी से पक चुकी हूँ मैं जानती हूँ कि मुझे कोई समझ नहीं पाएग तूटा था पहले भी ये दिल एक बार फिर से तूट जाएगा पर इस बार में खुद से एक वादा करूँगी दूसरों से कम और खुद से प्यार जादा करूँगी मैं हस्ती रहती हूँ अकसर इसलिए कोई जान नहीं पाता और इस हसी के पीछे का दर्द कोई पहचान नहीं पाता अब किसी को इतना पास नहीं लाऊंगी मैं और किसी को इतना खास नहीं बनाऊंगी मैं और ज़रूरी नहीं कि जबर्दस्ती रिष्टों को निभाया और आहटों से बेमतलब सब को हसाया जाए हम अकसर यह सोचकर चुप हो जाते हैं कि लोग क्या कहेंगे रिष्टेदार क्या कहेंगे पर जिन्होंने कभी आपका दर्द जाने की कोशिश तक नहीं की आप उनसे क्या उमीद रखें और इस दर्द में रहना है या इससे बाहर निकलना है इसका फैसला सिर्फ आपकर सकते हैं जरूरी नहीं कि अगर आपके पैरिंट्स के अच्छे हो तो आपके नक deportant को आपके नहीं तक हो यह सोचकर अच्छी मैमृ इसको एपनी मे edark Twitchik को बंद कर देना चाहिए क्योंकि हो सकता है आपकी किताब में कहानी नहीं किस से हो और अगर आप चाहते हैं कहानी लिखना तो आपको अपनी कहानी का में हीरो खुद बनना होगा क्योंकि अगर आप किसी और को अपनी कहानी का में हीरो बनाएंगे तो आपकी कहानी अधुरी रह सकती है लेकिन अगर आप खुद अपनी कहानी का हीरो बनेंगे तो आपकी कहानी जरूर मुकमन होगी शुक्रिया